अब देखे एक बार नहरू जी ने चिठी लिखी दे और ये चिठी मुख्यम मंत्रियों को लिखी थे मैं किसी भी आरक्षन को पसंद नहीं करता और खास कर नौकरी में आरक्षन तो कताई नहीं नहरू जी कहते थे अगर SC, ST, OBC को नौकरीयों में आरक्षन मिला तो सरकारी काम का स्तर गिर जाएगा नहरू जी ने जो कहा वो कॉंग्रेस के लिए हमेशा से पत्थर की लकीर होता है नहरू जी ने कहा मतलए पत्थर की लकीर उनके लिए अब देखे एक बार नहरू जी ने चिठी लिखी थे और ये चिठी मुख्यम मंत्रियों को लिखी थे मैं उसका अनुवाद पढ़ रहा हूँ उन्होंने लिखा था ये देश के प्रधान मंत्री पंडित नेरू जी द्वारा उस समय के देश के मुख्यमंत्रियों को लिखी गई चिठी है ओन रेकॉर्ड है मैं अनुवाद पढ़ता हूँ मैं किसी भी आरक्षन को पसंद नहीं करता और खास कर नौकरी में आरक्षन तो कता ही नहीं मैं ऐसे किसी भी कदम के खिलाब हूँ जो अकुशलता को बढ़ावा दे जो दोयम दरजे की तरफ ले जाए ये पंडित नहरू ने मुख्यमंत्रियों को लिखी हुई चिठी है और तब जाकर के मैं कहता हूँ ये जन्मजात इसके विरोधी है नहरू जी कहते थे नहरू जी कहते थे अगर SC, ST, OBC को नौकरियों में आरक्षन मिला तो सरकारी काम का स्तर गिर जाएगा और आज जो आंकली गिनाते हैं कि इतने यहां है इतने यहां है उसका मूल यहां क्योंकि उस समय उन्होंने रोक दिया था रिक्रूट्मेंटी मत करो अगर उच समय सरकार में भरती हुई होती और वो प्रमोशन करते करते आगे बढ़ते तो आज यहां पर पुहते सरापती जी यह कोट में पढ़ रहा हूं आप वेरिफाय कर सकते हैं मैं पंडित लेरू का कोट पढ़ रहा हूं आज़ा कर आज़ा पर प्रहते हैं जो कहा वो कॉंगरेस के लिए हमेशा से पत्थर की लकीर होता है नेरुजी ने कहा मतलब पत्थर की लकीर उनके लिए दिखावे के लिए आप कुछ भी कहें लेकिन आपकी सोच ऐसे कई उदाहरों से सिद्ध होती